रोष्णी देवी जी स्वागत है आपका स्वागत है रोष्णी जी तो मैंने वहां कमपनी में बात की थी तो डोफस्थथएब ने बताया कि उसको पी केर कैशल दो तो मैंने फिर सोचा, मैं भाई साम से बात करूँगी तो फिर मैं सला लेंगी तो फिर मैं क्या करूआ बतायो धी कि बलेड प्रेशर चेक करा है उपका कॉलिस्टाल चेक करा है और पूरी कैफियत लें पी केर तो देना शुरू कर दे कि कभी उनको पेट की वज़े से ये सारी पाबलम है तो पी केर उनको अच्छा कर सकता है लेकिन उनको ब्रेड प्रेशर एक दिन में चार बार चेक करें इसकी मशीने भी आती है अपने घर पर लाकर रख रहे हैं अलक्ट्रोनिक मशीने होती हैं लगाया और आपको पता रहता है कितना बीपी है और चक्करों के लिए लिए बेखें अगर बीपी नहीं है तो ये एक्सेसाइज है ये तीन मिनट और ऐसे ये तीन मिनट रोज आना करें तीन मिनट हो जाना चाहिए तीन-तीन मिनट चाहे छे बार में करें दस बार में करें लेकि तीन-तीन मिनट करें अगर जो मैं समझ रहा हूँ अगर वो रोग है तो दस से पंधरा दिन में इनको असानी हो जानी चाहिए हो सकता है दवा की ज़ कघू तेटली को सब्सक्राद इस है år नोग किन पिपली 100 गिराम सग्षार में दस विराम डलता है भी आप सिर्फ 40 गिराम से Wars यह पिपली का मैं किसा ए है काफी गरम होती है तो अगर इतना लेंगे तो आपको इजाज़त है कि आप उसमें पीपकी मिला सकते हैं महेंद्र जी है next caller स्वागत है सार आपका नमशकार सर कहां से बात कर रहे हैं मैं बाला से बोच रहा हूं जी आपका सवाल है मैंने आप से दीम बाई मटा इसी हम जयतों का सिरखाथा और वो तो पूछना था कि य कहते हैं क्या है अज्य अभी शुरू नहीं किया है कि अजा रमी सुरू तो किया वा है लेते हैं दो टेम कर जी हम कभ से ले रहे हैं किस रोक के लिए ले रहे हैं यह एक तो पाचन के रिया खराब है खाजमा नहीं होता है ठीक ही ठीक है तो दो चम्मच दो बार खाने के बाद पानी में मिलाकर लेना बेहतर है इस पाचन के रिया और अपनी दवाईयों में साथ इसे ले सकते हैं और गौन सिया अधा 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 गिराम दो बार खाने के बाद पानी या कम चर्बी के दूसरे लेना बहतर है तीन-चार महीने इस्तमाल करें तो आपको फायदा होना मुमकिन है हिमाचल से है सतीश शर्मा जी स्वागत है आपका चाल वा जी नमश्यकार सई आपका आपका लगें का बात ऐसे हैं कि मेरा लड़का है साइस साल का उसको ने हिट की आती है पांच छे मिल निक बार हिट की चुरू उत्पर तीन तीन चार चार दिन लगी रखती है डाइस साल का बच्चा 27 साल का बच्च देखिए एक गौंद आता है गौंद मौरिंगा सफेद वो में दफ्तर में गया तो मेरे एक मावविन को हिच्की आ रही थी मैंने क्या इतनी हिच्की आ रही है को इन लगा मेरे छे-छे महीने तक हिच्की आती रहती है अरे तुझे बालूम नहीं हो गौंद मौरिंगा सफेद तो एक ग्राम का ले और मुझे दूसरे दिन मिला तो करा मेरे एक खुराक में फाइदा हो गया हो सकता है आपके बच्चे को भी इसी तरह फाइदा मुम्किन हो गौंद मौरिंगा सफेद एक ग्राम रोजाना पानी के साथ या दूद के साथ ये नारियल नुस्का है या नी, मेरे अनुभाव का नुस्का है, लेकिन असली लेना गौन, मौरिंगा, सफ़ेद, आपका बच्चा अच्छा हो सकता है। राधा कृष्णा जी है अगले कॉलर, स्वागत है आपका। नमस्कार मैडम जी. नमस्कार सर. राधा किशन बोरा जी, मेरे बेते को मौ में फोरे हैं जी, काले बहुत स्थक्स, ताग गेरा बहुत है जी, 17 साल का है। गुछ गुटके वगेरा खाते हैं क्या हूँ? आप जी. गुटका खाते हैं क्या आपके बेते? नहीं कुछ निखाते हैं डॉक साव भी पढ़ रहा है, प्लस टू में पढ़ रहा है। अच्छा अंदर है मूँ के या बाहर? बाहर है काले कहले हैं मौ से बहुत ते रख्राव हो गया, कीले, बहुत दाग्स तक बहुत है। नमक जैतुण, असली ले, नमक जैतूण असली लेना जरूरी है नकले भी मिलता है, बस एक चुटकी नमक जैतुण, दो गिलास पानी में मिलाएं उस पानी से इह अल्सीयो धनीये का पौडर है, एक चम्मच खिला हैं, दिन में बस एक बार, या जऍ-ज़दे 2 बार, आप कि बच्चे को फाइदा होना मुम्किन है अकीम सब आप एक चीज बताते हैं खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए जब लोगों को भूक नहीं लगती है या फिर खाना उन्हें स्वादिश्ट नहीं लगता है अधरक और लस्टन का इस्तमाल करना आप बताते हैं कुछ लोग क रिपक इसा हुआ अगर हम इस्तमाल करें तो वो भी उतना ही लाब देता है जितना वन के छाबुत लोगता है अगर ये तीन चार चीजए मैं अकिसर कहता है माहिलाओों से कि ये कंजूसी से इस्तवाल नगे एक खाने की जान है पेट की और हाजमे की जान है और अक्सर मैंने कहा है काफी प्रोगाम में कि अदरक इत्ती सी यूज़ करते हैं कि महंगी आती है लस्टन भी जरा सा लेकिन ये महंगे नहीं है आपकी सहत के इसाब से बहुत सस्ते है इत इतनी अदरक इतना लहसन और इतना धनिया और जीरा भी खूब सारा इस से आप खाना बना के देखें कभी वाकई ये मेरा जाती तजर्बा है कि अगर आपने इनको जादा जादा डाला तो परिवार को आप खाना देंगी और वो खाना खाएंगे और मैं भी अगर खाता अगर इतनी चीजों से बनावा हो जादा जादा तो मैं खाना खा चुकता हूं ट्रे आगे सरकाता हूं और यह लगता है कि फिर भूक लगिया है तो यह समझ लिए कितने कीमती चीज़े इन में कंजूसी मत कीजिए आपको बहुत फाइदा मुम्किन है गुरेटन ओडर से कि आप उससे दर खुरूरत लग रही है बहुत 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 शुक्रिया मैं मुम्किन है तो मैं आपसे यह पोछना चाहिए थी कि मैंने जीरे का फिर क्या पूछा था वो आपने बता दिया था कैसे लेना है इससे पहले मैं गौन सिया और गौन बोरिंगा दोनों ले रही हैं तो गौन सिया से तो दोक्तर मेरे को बहुत अराम है बहुत ज़ादा मेरा पच्छी सानों का दर था बहुत यह समय लो कुछ चार इससे कम हो गया एक इससा रह गया बहुत वोड़ा था तो अगर आप कहें तो मैं गौन सिया इस बार दुबारा ले लू और कोई सावार? प्लीजिंगे लाद बताएए जी थाइराइड है और शरीर में गाठे हैं तो जीरे का सिर्का तो आपको लेना ही है एक चमच धनिये के पाउडर के साथ लिया करें तो यह थाइराइड को आराम करते हुए और गाठों को फाइदा पहुंचाते हुए यह आपको काम करेगा और अभी क्योंकि एक हिस्सा रह गया है आपके दर्द का तो गौनसी आपको और लेना चाहिए कुछ दिन और एक बात का ख्यार लगए अगर आपके घर में वेस्टन टॉयलेट ऐसा कुरसी वाला शचाले नहीं तो फॉरन लगवाले और है और आप उस पर जरूरत पूरी हो जाता है यह साइटिका की शुरुवात है कमर में नस दब जाती है और वो नस खून सप्लाई वाली होती है जब दबती है तो बड़ी तकलीफ देती है तो अभी से आप एस्तियात करें और जाड़ों पहुचा ना करें यह जो पंजों के बाल बैटके जो काम किया जाते ह है यह सब नहीं करने चाहिए वजन नहीं उठाना चाहिए और उस दर्थ के लिए भी गौंसिया ही काम करेगा लेकिन इन दो तीन बातों पर मेरी अगर आप अमल करें तो आपको फायदा मुपकिन है अगली कॉलर है हमारे साथ ममता जी स्वागत है आपका जी मैं बहुत ब बहुत करने चाहिए भट दिन से लगा रहा है तो पहली बार लगा आपको बहुत बहुत धन्वान मैं बात कर लिए च्वागत है आपका जटा जी जी बनसकार आप तो हजनारो साल जी आपका प्रोग्राम देखती हूं ने जी जी तब मुझे हाकिन साब मुझे प्यास बि पाने के लिए ठीक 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 जी और प्यास बहुत दिन हो गए कंसालों हो गए बर्फों हो गए आईउ बता दीए अपनी जी मेरी पता से उपर है ठपन ठपन के लगा तो दिखिए प्यास लगने के लिए एक मामुली सी चीज़ बता रहा हूं यह जो पन्वारी पान पाने कि लिए उस में कुछ लगाईये नी καत चूना कुछ नहीं बस आधा पान और सादा पान सिर्फ पान और कुछ नहीं चबा के खा लिजए और पानी पी लिजए इससे आपको पूरे दिन प्यास लगेगी और आप जितना प्यास लगे उतना पानी पीज़ए और कैसा खाना खाने की इच्छा नहीं होती और वो डाइजेस्ट नहीं होता हाँ इसके लिए आप एक नुस्का बना लीजे सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, मेथी का दाना तिक बहुत मश्यूर और कामियाब नुस्का माना जाता है ये युनानी का और ये नुस्का यू है के सौफ, सौघराम, सौट, सौघराम, जीरा, अजवाइन, सौघराम, और धनिया, मेथी, सौघराम, इसको पौरडर बनाके रख ले और एक आता है नमक जैतून दिखने में बलकुल नमक जैसा ही होता है लेकिन साद में अमकीन नहीं होता है, इसकी पहचान होती है, तो एक चुटकी नमक जैतुन, दो गिलास पानी मिला दें, और इस पानी से ये जो छे चीज़ों का पाउडर आपने बनाया है, ये एक चमच खाएं और ये पानी पी लें, तो ये पूरे पेट के सिस्टम पर काम करता है, दस बारा इन्फेक्शन, भूक ना लगना, इन रोगों में काम आता है, फिर लीवर हमारा सुस्थ हो जाता है, एक सर तो भूक नहीं लगती, लीवर को कहता है कि जिम्मेदारी से काम कर अपना और तोड़ा फास्ट हो जा, कुटनी की बड़ी सफाई करता है, और भूक लगाता है, इस तरह इस्तेमाल करें, फाइदा उठाएं, अगली कॉलर है, यूपी से सुल्ताना जी, स्वागत है आपका, जी अस्मालाइकूम, वालेगूम, असलाम मैं, वालेगूम, जी, हकीम जी, और शाल्जाइक जी, बहुत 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 शुक्रिया, तमाम टीम का शुक्रिया मैं बहुत टाइम से परिशोन थी, आपको कॉल करने के लिए, और बराबर कॉल कर रही थी, कोशीशे कर रही थी, और दौाइं मांग रही थी, लगिन मेरी कॉल नहीं लग पा रही थी, ऐसा लग रहा था, मुझे जिससे धका एक सरफ को बेजिये जाता है, लगिन मैं प्रोग्राम इतना अच्छा प्रोग्राम है कि मैं बता नहीं सकती, मेरा बड़ा दुखवा दिल है, हाथसों से बहरी मेरी जिंदगी है, लेकिन जब आपका प्रोग्राम देखती हूँ, तो मैं सब कुछ भूल जाती हूँ, और मुझे बड़ा सुखून मिलता है, आपके नुस्ते बेश टीमती नुस्ते ये, अन्मोल है, अपने आप में नायाब है, मेरे पास अलफाद नहीं है, मैं आप ती नुस्तों की कितनी तारीफ करूं, मैंने अपने लिए गौनसिया मंग गया था, ताइम में काफी दिन से मेरे तकलीफ है, बैसके नमाज पर नहीं हो है, लेगिन अल्ला का शुकर है, अब मुझे फाइदा है, इसी तरह कि मैंने प्रादम और लोगों को देखी, तो मैंने अपने गौनसिया में से उन लोगों को विजए दिया, उनको भी फाइदा है, माशले लिए आपके कंपनी से मैंने कई बार गौनसिया मंगाया, चार- माशले, आपको इसका अजर दे, आपको सही सलामत रखे, आपकी गुपतगु, आपके अलफाद बड़े इच्छे लगते हैं, बड़ा सुकून मिलता है, मैंने अपने फादर की जिन्दगी से आपका प्रोग्राम देखना शुरू करा, आज उनको पैंस साल हो जाएंगे, आपके अपके एक्षपार हुए, उन्होंने ही मुझे प्रोग्राम दिखाना शुरू किया था, मुझे बड़ा अच्छा रखता है, बड़ा सुकून मिलता है, और मैं सब चीजे ले रही हूँ, आप से डारेक्ट बात करना चार रही थी, लेकिन मेरी आप से बात नहीं हो का जूस निकाल लीगे, मैंने निकाला, फिर मुझे पतर चला कि नहीं सो उतानी भी सो नहीं डालना है, बाराल वो भी जिन लोगों को मिलाकत दिया है, सभी को फाइदा हुआ है, बहुत दूआई निकलती है मेरे जिन से, आज के मौाश्रे में, आप जिस्तों की बहुत ज लेंगे, और फिर वो आप से हो सकता है, शेलिया बात करें, आपका इंटर्व्यू लें, और ये बहुत दूर तक पहुंचानी है, जी, और मेरी आप से मिलने की बहुत समन्ना है, बहुत भाईश है, जरूरूर। जिस्तों मेरी आप से मिलने की बहुत बड़ी समन्ना है, अच्छा मैंने अपने भांजे के लिए थायराइट उसको था, तो थायराइट से उसका मैंने उसको बना कर दिया, शुरू में उसने बताया मैंचे काफिर खायदा हुआ, लेकिन बाद में ये बता रहा था कि मेरा थायराइट बहुत बड़ गया, तो मैंने का ऐसा हो नहीं तो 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 उसका बड़ा अच्छा है, ऐसे कैसे हो गया, तो ये कह रहा था, मैं हकीन साफ से कुछ जाके मिलना अजिनली, सुप्यान नाम दोस्ता, सुप्यान लटीव का है, और कह रहा था, मैं जाके बात मैं आज भी सोज रही थी कि अब मेरे पास आख नाशी रास्ता है, बसके लेटर लिखोंगी आपर, मैं क्या करूं, मेरे पास इसकी अलावा कोई भी रास्तानी था, लेकिन मां बहुत रहा थानी तो तो जिन्हेँगा का रिक हैं हो, तो जन्हें लोगार मेरे आप से बात क नहीं हम आपको, सब लोग आपको दुआ में याद करेंगे। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और आपकी तमाम बातों का तो जवाब शायद हमारे देना मुश्किली है हम इस लायक ही नहीं है आपके जजबात की पूरी तरह कदर भी नहीं कर पाने के लायक है लेकिन आप है कदरदान और वही कदर और वही भरोसा आपको फाइदा पहुंचाता है और हाँ मैं आपके लिए दूआ ज़रूर करूँगा और जो फोन आपका नहीं मिल पाता हमसे वो उसमें हमारा कुछ हिस्सा नहीं होता बलके इस कदर फोन आते हैं उसमें फोन मिल जाए तो हमारे हमारी बात हो पाती है और ज़्यादा कोशिश करने वालों की कॉल मिल जाती है लेकिन आपसे मुलाकाद जरूर होगी और आप हमारे लिए बहुत महतरम हैं और आपके सारे काम बनेंगे इंशालला आप बहुत कामियाबी की जिंदगी दुनिया और आखरत में भी जरूर ग जाए यही थोड़ी सी कोशिश जब कामियाब होने लगती है तो जो कुछ अल्दा ने दिया है बस उस पर शुकुर करना शुरू कर दीजिए और अपने रब से क्या मुश्किल है कुछ मांगना अगर हम पंजगाना अबादतों के साथ तहजिद में उसके सामने ने यह मेरा जाती तजर्बा है बहुत लंबी बात हुई आप से बहुत लोग इंतजार कर रहे होंगे इंशालला फिर बात होगी बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए